Hello friends, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले एक interesting poem how to tell wild animals by Caroline Wells. ये पोएम ह्यूमरस वे में यानी कि बहुत ही फनी वे में लिखी गई है। इस पोएम में पोएट हमें बताती है कि हम वाइल्ड एनिमल को कैसे पहचान सकते हैं कि हमारा सामना कौन से वाइल्ड एनिमल से हुआ है। सो स्टेंजा फर्स्ट पढ़ते हैं और फिर समझते हैं। स्टेंजा फर्स्ट हमारा, if ever you should go by chance to jungles in the east and if there should be to you advance a large and tawny beast, if he roars at you as you are dying, you will know it is the Asian lion. अगर बाई चांस कभी आप ईस्ट के जंगल्स में जाते और वहाँ पर एडवांस में आपको एक टाउनी बीस्ट दिख जाए, यानी कि एक ब्राउनिश येलो कलर का लार्ज एनिमल दिख जाए, वाइल्ड एनिमल दिख जाए, और अगर वो आप पे दहाड़े और आउट ऑफ फियर आप मर ही जाए, तो समझ जाना आप एशियन लायन, वो एनिमल और कोई नहीं एशियन लॉयन था। तो देखा गाइस कितनी ह्यूमरस वे में या फनी वे में पोएम लिखी गई है। जब हम मर जाएंगे तो हम जान के करेंगे ही क्या कि हमारा सामना एशियन लॉयन से हुआ था। सो, अब हम सेकेंड स्टेंजा देखते हैं। On if some time when roaming round a noble wild beast greets you with black stripes on a yellow ground, just notice if he eats you. This simple rule may help you learn the Bengal tiger to discern. यानी कि अगर कभी जंगल में आप घूमी घूमी कर रहे हो, वहां पर आपको एक नोबल वाइल्ड बीस्ट यानी कि वेरी इंप्रेसिव इन साइज, यानी कि एक बड़ा सा वाइल्ड एनिमल आपको दिख जाए जिसकी येलो बॉडी पे ब्लैक कलर की स्ट्राइप्स है और वो आप पे अटैक करता है और आपको खाने लगता है, तो ये सिंपल सा रूल आपको हेल्प करेगा ये जानने में कि वो एनिमल और कोई नहीं बंगाल टाइगर है। कितना सिंपल रूल था ना गाइस। तो चलिए अब थर्ड स्टेंजा चलते हैं। सो फ्रेंड्स हम थर्ड स्टेंजा पढ़ते हैं। If strolling forth a beast you view whose hide with spots is peppered, as soon as he has leapt on you, you will know it is the leopard. It will do not good to roar or roar with pain, he will only leap and leap again. अगर आप फिर से आराम से जंगल में घूम रहे हो और वहां पर आपको एक वाइल्ड एनिमल दिख जाता है जो आपके ऊपर कूद जाता है, तो समझ जाना वो एनिमल कौन है, लिपार्ड है। और यहाँ पर रोने और चिल्लाने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि वो लिपार्ड आप पर फिर भी अगेन एंड अगेन जंप करेगा और शायद तब तक जंप करेगा जब तक आप मर नहीं जाते। सो गाइस बढ़ते हैं फोर्थ स्टेंजा की ओर। If if when you are walking round your yard you meet a creature there who hugs you very very hard, be sure it is a bear. If you have any doubt I guess he will give you just one more carries. यानी कि अगर या, यहाँ पर आप अपने यार्ड में घूमी घूमी कर रहे हो और वहाँ पर आपको एक क्रिएचर दिखता है, यानी कि एक एनिमल दिखता है जो कि आपको प्यारी सी हग करेगा, वो हग आपको फ्रेंडली लगेगी, लेकिन आप समझ जाना कि आपको एक बियर ने हग किया है, यानी कि एक भालू ने हग किया है। लेकिन आपको अगर फिर भी डाउट होता है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो भालू फिर से आपको हग करेगा, ये हग आपको फ्रेंडली लगेगी, लेकिन वो जब तक हग करेगा टिल you die, जब तक आप मर नहीं जाते। तो गाइस अब तो हम बियर को भी पहचानना सीख गए, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। चलते हैं फिफ्थ स्टेंजा की ओर। सो गाइस फिफ्थ स्टेंजा में हम दो एनिमल्स के बारे में जानने वाले हैं, क्रोकोडाइल एंड हाइना। हम उनको कैसे पहचान सकते हैं? Though to distinguish beast of prey a novice might nonplus, the crocodile you always may tell from the hyena thus. Hyena comes with, with merry smiles, but if they weep they are crocodiles. यानी कि ये किसी भी नए पर्सन के लिए कंफ्यूज हो सकता है, वो ये पहचानने में कि हाइना और क्रोकोडाइल को पहचानने में वो कंफ्यूज हो सकता है, क्योंकि हाइना जो होता है वो अगर आपको स्माइल करता हुआ दिख जाए तो आपको स्माइल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि होता है जब भी वो किसी पे शिकार करने वाला होता है तो वो एक मेरी मेरी स्माइल के साथ आता है। और वहीं अपोजिट, इसके अपोजिट अपोजिट अगर आपको क्रोकोडाइल रोता हुआ दिख जाए तो दुखी आत्मा बनने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्रोकोडाइल्स अपने, अपने शिकार को खाते समय रोते हैं। तो यहाँ पर हम दो एनिमल्स के बारे में जान लिया। तो चलिए गाइस सिक्स स्टेंजा पढ़ते हैं। The true the the true chameleon I mean chameleon is a small lizard sort of things. He hasn't any ear at all and not a single wing. If there is nothing on the tree it is the chameleon you see. यहाँ पर पोएट हमें बताते हैं कि हम एक कैमेलियन यानी कि गिरगिट को कैसे पहचान सकते हैं। गिरगिट एक गार्डन लिजार्ड जैसा होता है और उसके ना तो ईयर्स होते हैं ना विंग्स होते हैं। अगर आप किसी पेड़ पे देख रहे हो और वहाँ पर आपको नथिंग यानी कि आपको कुछ भी नहीं दिख रहा है तो समझ जाना वहाँ पर कैमेलियन है यानी कि गिरगिट है, क्योंकि अपने शिकार को कंफ्यूज करने के लिए वो अकॉर्डिंग टू सराउंडिंग अपना कलर चेंज कर लेता है। तो यहाँ पर हम एक कैमेलियन को भी पहचानना सीख गए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही वीडियोस के लिए कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब। धन्यवाद।